हेलो फ्रेंड्स, आज भी मैं एक छोटा सा पैटर्न ही लेके आई हूँ। केवल सिक्स रो का ये पैटर्न है। देखिए ये इसका फ्रंट लुक है, बैक से ये कुछ ऐसा आएगा। इस पैटर्न को आप अपने किसी भी knitting प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हो। ये बहुत ही सुंदर है, देखिए इस तरीके से है और आसान है बनाने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे बनेगा। इस पैटर्न को बनाने के लिए आपको थ्री के मल्टीपल में फंदे लेने हैं, प्लस दो फंदे अपनी एज के लिए एक्स्ट्रा लेने हैं। तो तीन फंदों की ये बिनाई है, तीन तीन की जोड़ में आप इसमें फंदे डालते जाइएगा और लास्ट में दो फंदे और डाल लीजिएगा तो ये बिनाई आपकी एडजस्ट हो जाएगी। यहाँ पे मैं आपको ये बिनाई ग्यारह फंदों में डाल के दिखाऊंगी। इलेवन स्टिचेस है मेरे पास और तीन बार इसमें हमारी बिनाई पड़ेगी। तो चलिए, फर्स्ट रो है, पहली सिलाई है सीधी तरफ से। इसमें सारे ही फंदों को हमें सीधा सीधा बिन के कंप्लीट करना है। देखिए इस तरीके से सारे फंदों को हम सीधा सीधा बिन लेंगे। आ जाइए सेकेंड रो पे, दूसरी सिलाई है उल्टे साइड से। तो एक फंदा हमने स्लिप करा, एज स्टिच है। अब यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट होगा। तो ये देखिए, एक ये उल्टा फंदा ही बिनना है हमें, लेकिन दो बार धागा लपेट के, देखिए एक और दो, दो बार धागा लपेटा और इसको हमने उल्टा बिन लिया। इसके बाद दो फंदे उल्टे, जिसे हम बिनते ही हैं, एक दो। ये कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे। तो ये देखिए, ये जो ये वाला पहला फंदा है, इसको हमने दो बार लपेटना है इस तरीके से और उल्टा ही बिनना है। उसके बाद दो फंदे उल्टे, एक दो, कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे। तो इस एक फंदे को दो बार लपेटेंगे ऐसे, फिर एक दो फंदे नॉर्मल तरीके से उल्टे बिनेंगे। ये कंप्लीट हो गया है पैटर्न। लास्ट में एक एज स्टिच बचेगी, इसको हम उल्टा बिन लेना है। अब आ जाइए सीधी तरफ, थर्ड रो है। तो एक फंदा हमने स्लिप करना है। अब देखिए, ये जो दो बार धागा लपेटा था, इसको हमने इन दोनों फंदों के आगे लाना है, आगे की तरफ से। तो इन तीन फंदों को ट्विस्ट करेंगे तो ये पीछे वाला जो ये एक फंदा है, इसे ऐसे उठाएंगे और इस तरीके से हमें इसे आगे लाना है। इसके ऐसे चढ़ाया लेफ्ट नीडल में। अब इन तीनों ही फंदों को सीधा बिन देंगे, एक दो तीन। पैटर्न कंप्लीट हो गया। यहाँ पे इन्हीं तीन फंदों की बिनाई थी। फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे। तो इन दो फंदों को छोड़ के जो तीसरा वाला फंदा जो लपेट के बनाया है हमने, इन्हें आगे लाना है। तो ऐसे ऐसे करके भी कर सकते हैं आप। इस वाले फंदे को ऐसे उठाया और इसको आगे ले आए, आगे से ऐसे लेफ्ट नीडल में चढ़ाएंगे और तीन फंदे सीधे, एक दो तीन। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएंगे। तो इस फंदे को हमें आगे लाना है आगे से, तो इस तरीके से, और इस फंदे को ऐसे उठाएंगे आगे से, हम इसको आगे ले आएंगे ऐसे। फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। एक लास्ट की एज स्टिच है, इसको भी सीधा बिन लेंगे। अब आ जाइए फोर्थ रो पे, चौथी सिलाई है पैटर्न की उल्टे साइड से। तो एक फंदा हमने स्लिप करना है। अब देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न स्टार्ट होगा जो कि रिपीट होगा। तो दो फंदे उल्टे, एक, दो, और अब ये तीसरे वाले फंदे को दो बार धागा लपेट के बनाएंगे, एक, दो, इस तरीके से। कंप्लीट हो गया यहाँ पे पैटर्न। फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे। तो दो फंदे उल्टे, एक, दो, और ये तीसरे वाले फंदे को दो बार धागा लपेट के उल्टा बिनेंगे इस तरीके से। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएंगे। तो दो फंदे उल्टे, तीसरे फंदे को हमने दो बार धागा लपेट के इस तरीके से बनाना है। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। लास्ट में एक एज स्टिच बचेगी तो इसे उल्टा बिन लेंगे। आ जाइए फिफ्थ रो पे, पांचवी सिलाई है पैटर्न की सीधी तरफ से। तो एक फंदा हमने स्लिप करा। अब फिर हमें इन तीन फंदों को ट्विस्ट करना है। तो ये दो बार धागा लपेटा हुआ है और ये दो सिंपल स्टिचेस हैं। तो अब हमने ये जो दो पीछे वाले फंदे हैं इसको हमें आगे लाना है पीछे से। तो इस तरीके से लेंगे, पीछे की तरफ से ऐसे पकड़ेंगे और इस फंदे को हमने ऐसे करके लेना है और पीछे से इन दोनों को आगे लाना है। ऐसे लेफ्ट निडल में चढ़ाया और फिर इन तीन फंदों को सीधा बिन देंगे, एक, दो, तीन। कंप्लीट हो गया ये पैटर्न। फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे। तो देखिए ये दो बार धागा लपेट के बनाया है, ये दो सिंपल फंदे हैं, तो इन दोनों को पीछे वाले फंदों को आगे लाएंगे पीछे से, ऐसे करके पीछे से लिया, इस एक फंदे के आगे लाए, ऐसे करके वापस से लेफ्ट निडल में चढ़ाएंगे और अब इन तीन फंदों को सीधा बिन देंगे, एक, दो, तीन। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे। तो फिर से इन तीन फंदों को ट्विस्ट करेंगे। तो पीछे वाले दो फंदे हमें आगे लाने हैं पीछे की तरफ से, ऐसे ऐसे लेफ्ट निडल में चढ़ाया और फिर इन तीनों फंदों को सीधा बिन दिया, एक, दो, तीन। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। अब लास्ट की एक एज स्टिच बचेगी, इसको भी हम सीधा बिन देंगे। सिक्स्थ रो छठी सिलाई उल्टे साइड से, इसमें सारे ही फंदों को उल्टा उल्टा बिन के कंप्लीट कर लेंगे। सारे फंदे हम इस तरीके से उल्टे उल्टे बिन लेंगे।
ये देखिए एक बार हमारा ये पैटर्न बन गया है, इस तरीके से इसका लुक आएगा। तो जब आप इसे बड़ा बनाओगे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। Thank you.